भारतीय जनता पार्टी दलित विरोधी, पिछड़ा विरोधी, अल्पसंख्यक विरोधी, गरीब विरोधी, और इन्होंने पाँच वर्ष में किसी का कोई काम नहीं किया, किसी का कोई काम नहीं किया।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जुहार। मेरा नाम है Navin Kumar. हमारी राजनीतिक संपादक उज़मा रिजवी ने आज एक जबरदस्त बात मुझसे कही। उज़मा मेरठ के एक गांव में रहती हैं और सियासी मामलों को लेकर बेहद जागरूक हैं। कई बार तो मुझे दिल्ली में रहते हुए भी उनसे रश्क होता है कि ये मेरी नजर में क्यों नहीं आ पाया। मुझसे खबरें छूट सकती हैं, उज़मा से नहीं छूटती। उन्होंने कहा कि जिस तरह से भाजपाई सपाई होते जा रहे हैं, उसे देखते हुए तो लगता है कि अखिलेश यादव दो-दो राज्यों के CM ना हो जाएं। मैं इसमें केवल एक लाइन अपनी तरफ से जोड़ना चाहता हूं कि अगर आचार संहिता न लगी होती तो इस रफ्तार से चुनाव से पहले ही सरकार बदल जाती। हालत ऐसी है कि किसी दिन योगी आदित्यनाथ के सपा में शामिल होने की खबर भी आ जाए तो हैरानी नहीं होनी चाहिए हमको या आपको। वो अकेले भाजपा में रहकर करेंगे भी क्या? और गोरखपुर के मठ में अब तो उनका मन लगने से रहा। एक आध दिन भी ऐसा और हुआ तो लखनऊ के राजभवन में महामहिम आनंदीबेन पटेल को अलग से काउंटर बनवाना पड़ जाएगा कि बीजेपी विधायकों के इस्तीफे यहां स्वीकार किए जाते हैं। मतलब अब तो खुद ही बीजेपी ने गिनती छोड़ दी है। राम के नाम पर राजनीति करने वाले सच में राम भरोसे रह गए हैं। कई बार तो यह भी लगता है कि कहीं मोदी शाह की जोड़ी ने ही तो योगी आदित्यनाथ की सुपारी नहीं ले ली है। क्या पता यह भी कोई मास्टर स्ट्रोक हो और हम समझ ना पा रहे हो। स्वामी प्रसाद मौर्य और दारा सिंह चौहान जैसे ताकतवर नेताओं का दिया हुआ जख्म महंत जी सहला ही रहे थे कि लखीमपुर से पांच बार के विधायक बाला प्रसाद अवस्थी ने भी मठ में सुराख कर दिया। नहीं मानते हम मोदी शाह को नेता। सवेरे सवेरे ही खबर आई कि औरैया के विधुना से विधायक विनय शाक्य ने अध्यक्ष जी को फर्रा भेज दिया कि भाजपा ने पूरे पांच साल तक दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों के साथ विश्वासघात किया है, अब और बर्दाश्त नहीं होता, आप रख लीजिए अपनी नौकरी, हमसे नहीं होगी, हम तो झोला उठाकर चले। ये तो कुछ भी नहीं, एक दिन पहले ही भाजपा के बुजुर्गों ने सूबे के दवाई मंत्री डॉक्टर धर्म सिंह सैनी की गर्दन पर तलवार रख के बयान दिलवाया था कि हम कहीं नहीं जा रहे, अफवाह उड़ाई जा रही है। लेकिन 24 घंटे भी नहीं बीते थे, उन्होंने गवर्नर साहब को लिखकर भेज दिया कि दलितों, पिछड़ों, शिक्षित बेरोजगारों, किसानों और छोटे कारोबारियों ने मोदी को क्या माना था और वो क्या निकले।
ऐसे आदमी को हम अपना नेता मानने से इनकार करते हैं। इस सरकार और पार्टी की खुद ही दवाई करने की जरूरत है। यूपी चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद भाजपा में भगदड़ मची हुई है, भगदड़। एक एक करके मंत्री और विधायक लगातार इस्तीफा दे रहे हैं। तेरह जनवरी की दोपहर तक चार लोगों ने भाजपा से इस्तीफा दे दिया था। मंत्री धर्म सिंह सैनी, विधायक मुकेश वर्मा, विनय शाक्य और बाला प्रसाद अवस्थी। मुकेश वर्मा शिकोहाबाद से विधायक हैं। जो कमाल की बात है वो ये कि सारे के सारे लाइन लगाकर अखिलेश यादव से मिला है। पिछले एक महीने में भाजपा से इस्तीफा देने वाले विधायकों की संख्या चौदह तक पहुंच गई है। हो सकता है जब मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं और ये आप तक पहुंचेगा तब तक पता नहीं कितने हो जाएं। अच्छा हां, जेवर के विधायक और गुजरों के बड़े नेता अवतार सिंह भड़ाना इस्तीफा फेंककर समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे राष्ट्रीय लोकदल में शामिल हो गए। हापुड़ वाले गिरिराज सिंह भी आरएलडी में चले गए। और हर नेता यही कह रहा है कि पिछड़ों, दलितों, अल्पसंख्यकों से इतनी नफरत हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। हिंदू मुसलमान करने की भी एक सीमा होती है। इस हुकूमत और इन नेताओं के हाथ से सत्ता छीनने का वक्त आ गया है, वरना यह देश कहीं का नहीं रहेगा। और इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश से करनी होगी। अब आइए राजनीति पर, इसको भी समझ लीजिए। ये एक चुनाव का मामला नहीं है सर, यह मामला है कि मोदी का आभा मंडल मलिन पड़ रहा है। याद कीजिए पिछले चुनाव का मंजर और इस चुनाव में आया अंतर। लोग लाइन लगाकर सपा छोड़ रहे थे, बसपा छोड़ रहे थे, कांग्रेस छोड़ रहे थे और सब के सब भाजपा में जा रहे थे। यह मोदी के चेहरे का जादू था, बिना किसी शर्त के भाजपा के साथ चलते जा रहे थे लोग। यही धर्म सिंह सैनी थे, यही स्वामी प्रसाद मौर्य थे, यही ओम प्रकाश राजभर, यही संजय निषाद। हर हर मोदी घर घर मोदी का नारा सिर पर चढ़कर सीधे दिल में घुस गया था। बीच में दिमाग आया ही नहीं, लेकिन पांच साल का हिसाब किताब लगाने के बाद जब दिमाग लगाया तो पता चला कि बहुत बड़ा धोखा हो गया है। न मोदी हमारे नेता हो सकते हैं और न भाजपा हमारी पार्टी। जिस मोदी के नाम पर किसी ने कोई सवाल ही नहीं पूछा था, उनके मन में अब सवाल ही सवाल है। राजनीति को समझिए, इतने बड़े-बड़े नेता भाजपा को नहीं छोड़ रहे, नरेंद्र मोदी को छोड़ रहे हैं। ये साफ-साफ कह रहे हैं कि मोदी ने इस देश को झांसा दिया है। गौर कीजिए तो ये सारे लोग मोदी के नाम पर भाजपा के साथ आए थे। और 2017 में मोदी का जलवा भी याद कर लीजिए। विकास पुरुष, महंगाई खत्म, बेरोजगारी खत्म, भ्रष्टाचार का नामो निशान नहीं, सबको मुफ्त इलाज, किसानों की आमदनी दुगनी, लड़कियों पर कोई आंख नहीं उठा सकता, वगैरह वगैरह। लेकिन हुआ क्या?
बेरोजगारों पर लाठियां बरसाई गईं। खुद भाजपा के विधायक ने सामूहिक बलात्कार किया, पीड़िता को कुचला गया और जलाया गया। विकास दुबे जैसे गुंडे के पैरों में कोतवाल से लेकर सिपाही तक पूरा थाना भांगड़ा करता था। हाथरस में जो हुआ आपने देखा ही है। सीएएनआरसी के समय औरतों और छात्रों को चुन चुनकर जेलों में डाला गया, पत्रकारों को भी नहीं छोड़ा गया। कोरोना के समय एक एक सांस के लिए योगी आदित्यनाथ की सरकार ने तड़पा कर रख दिया। पहली बार गंगा की रेती में लाशें दबाई गईं, दफनाई गईं, हिंदुओं की लाशें। किसानों को साल भर तक सड़कों पर तड़पाया गया, 700 से ज्यादा किसानों की जानें गईं। ये सारे कारनामे इसी सरकार में हुए हैं और इन सब के पीछे नरेंद्र मोदी थे। योगी आदित्यनाथ तो उनकी कठपुतली भर थे। नाकाम योगी आदित्यनाथ नहीं हुए हुजूर, नरेंद्र मोदी हुए हैं। योगी तो चुनाव के बाद सीन में आए थे 2017 में। विधानसभा चुनाव के पूरे समय में उनका अता पता तक नहीं था। हर पोस्टर पर केशव प्रसाद मौर्य का फोटो था। विधायकों मंत्रियों में भाजपा से भागने की जो होड़ मची है वह दरअसल नरेंद्र मोदी के नाम से छुटकारा पाने की होड़ है। यूपी की जनता में नीचे तक यह संदेश जा चुका है कि मोदी दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों के नेता नहीं हो सकते, भाजपा कमजोरों, वंचितों की पार्टी नहीं हो सकती। और अगर ऐसा सोच रहे हो तो गलत सोच रहे हो, सुधार कर लो। यही वो संदेश है जिसने नरेंद्र मोदी के आभा मंडल को राम मंदिर के शिलान्यास और काशी कॉरिडोर के उद्घाटन के बावजूद उसी गंगा में तिरोहित कर दिया है जिसके पानी को सियासत के बाजार में वो बेचते रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर यूट्यूब पर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर फेसबुक पर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज पर जाइए, उसको लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए। नमस्कार।